प्रदेश सरकार की उचित मूल्यों की दुकान पर रियायती दरों पर मिलने वाले राशन के दामों में बढ़ोतरी की गई है। सरकार ने एपीएल के साथ साथ बीपीएल कोटे के राशन कार्ड धारकों की दरों में भी बढ़ोतरी की है। एपीएल की बात करें तो आटा अब बारह रुपये प्रति किलो और चावल तेरह रुपये में दिया जा रहा है। वहीं बीपीएल श्रेणी को आटा अब नौ रुपये तीस पैसे और चावल अब दस रुपये प्रति किलो की दर से दिया जा रहा है। इसके अलावा सरसों के तेल का दाम अब एक सौ तेईस रुपये प्रति लीटर कर दिया गया है। मंडी के खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता मामले के नियंत्रक विजय सिंह हमलाल ने बताया कि तेल की नई दरें पिछले महीने से, जबकि आटा और चावल की नई दरें इस महीने से लागू कर दी गई हैं।
एपीएल में आटा और चावल मिल रहा है, जिसको O T N F S A बोलते हैं, उसकी, उसके दरों में पहली सितंबर से बढ़ोतरी की गई है। आटा जो है दो रुपये सत्तर पैसे महँगा हो गया है और चावल तेरह रुपये किलो हो गए हैं। चावल में तीन रुपये की बढ़ोतरी हुई है। तो बीपीएल का जो रेट है वो छः रुपये पचासी पैसे हुआ करता था, वो दस रुपये हो गया है चावल का, और नौ रुपये तीस पैसे आपका आटे के चावल में बढ़ोतरी हुई है, जो एडिशनल कोटा उनको एन एफ एस ए के अतिरिक्त जो मिलता है। जो तेल मिलता है सरसों का, उसमें जो एक सौ तेरह रुपये का था उसमें दस रुपये बढ़ोतरी होके एक सौ तेईस रुपये हो गया है।
शहर के उपभोक्ताओं ने बढ़ाए गए दामों पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए सरकार से निम्न वर्ग के लोगों को रियायत जारी रखने की अपील की है। उपभोक्ता कुसुम, हरिप्रिया और तारा शर्मा ने कहा कि सरकार राशन की गुणवत्ता पर ध्यान दे और निम्न वर्ग के लिए रियायतों को जारी रखें ताकि सरकारी राशन से ऐसे परिवारों का गुजर बसर सही तरीके से हो सके।
पर ये राशन जरा साफ सुथरा आए और ठीक और रेट्स वगैरह भी ठीक होने चाहिए, सबका होना चाहिए, आम पब्लिक का एक का नहीं सुनना चाहिए, सबके लिए, सबके सर्व हित के लिए।
तो ये चेंज किया जाए और राशन जो है थोड़ा ठीक रेट पे होना चाहिए, जैसे कि सब कमज़ोर तबके के लोग भी ले सके उस राशन को।